स्टूडेंट्स, तो अब तक हमने देखा कि हमने प्रूव किया show that the any odd positive integer number is in the form of four q plus one और फोर क्यू प्लस थ्री। हमने विस्तृत जानकारी ली कि इवन नंबर क्या होता है, ओड नंबर क्या होता है, इवन प्लस इवन मिलाए तो क्या होता है, ओड प्लस ओड मिलाए तो क्या होता है, ओड प्लस इवन मिलाए तो क्या होता है। हमने ये तीनों की तीनों चीजें अब हम कवर कर चुके हैं। अब हम लायक हो गए हैं कि हम थोड़े हैवी क्वेश्चन भी सोल्व कर लें। जैसे ये क्वेश्चन देखें, show that the square of any odd positive integer, show that the square of any odd positive integer is of the form 8q plus 1 for some integer q। ये हमसे हिंदी में बताता हूं, ये हमसे क्या प्रूव करवाना चाहता है। ये हमको बोल रहा है कि यदि हम किसी भी ओड ओड पॉजिटिव इंटीजर को, किसको, ओड पॉजिटिव इंटीजर को स्क्वायर कर दें, स्क्वायर कर दें, उसका वर्ग कर दें, तो उसकी जो फॉर्म आनी चाहिए ना, वो या तो एट क्यू प्लस वन में, ए, या तो क्या इसी में आनी चाहिए, eight q plus one for some integer x, for some integer q. Clear है? इसके लिए पूछ रहा है। अब हम क्या करेंगे, अपना दिमाग लगाएंगे। <clears throat> ठीक है जी, वो हमसे कहना चाह रहा है कि उसकी जो स्क्वायर की फॉर्म आए ना, ओड पॉजिटिव इंटीजर की स्क्वायर की फॉर्म आए, वो आठ आठ के ग्रुप में आए। क्लियर है? अपने दिमाग में एक बात सोचे, कोई भी ओड पॉजिटिव इंटीजर सोचे, क्लियर है, मैं कोई भी सोच ले, कुछ भी, कुछ भी सोच ले। जैसे मैंने सोच लिया थ्री, मैंने क्या सोच लिया, थ्री सोच लिया, थ्री सोच लिया तो उसका जो स्क्वायर होगा वो कितना होगा, नाइन होगा। यस और नो? उसके अंदर आठ के ग्रुप बनेंगे कि नहीं बनेंगे? बनेंगे। समझे कि नहीं समझे? इसी तरह आप कोई भी ओड इंटीजर उठा लो, कोई भी, उसके अंदर हमेशा ही किसके ग्रुप बन रहे होंगे, आठ के ग्रुप बन रहे होंगे। किसके ग्रुप बन रहे होंगे, आठ के, हमेशा ही होगा, चाहे कौन सा भी उठा ले, कैसा भी उठा ले, इस बात से इस बात, इससे इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे मैं एक, एक और एग्जांपल लेके आपको दिखाता हूं। जैसे मैंने सोच लिया सेवन, सेवन का जो स्क्वायर होता है, सेवन का जो वर्ग होता है वो होता है कितना, फोर्टी नाइन। कितना होता है, फोर्टी नाइन। तो हमें, मैं इसको कैसे लिखूंगा, आठ छिक अड़तालीस प्लस में एक। यस और नो? आगे ना फॉर्म, यानी कि हम ये मान लेते हैं, चलो <clears throat> मानना क्या, ये तो प्रूव ही हो गया आपके सामने, अपने दिमाग में तो आपने प्रूव कर लिया एट क्यू प्लस वन, लेकिन cbse के पेपर में जब आप किसी भी पेपर में बैठेंगे तो आपको ये बात शो करनी पड़ेगी, उसको बताना होगा कि हम जो बोल रहे हैं वो सिद्ध करके बोल रहे हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको केस दिखाने होंगे कि कैसे आपने, <clears throat> जैसे आपने पिछले वाले क्वेश्चन में किया, आपने उसको केस दिखाए, फिर आपने उसको प्रूव किया, ऐसे ही हम इस क्वेश्चन में करेंगे। देखो जरा, क्वेश्चन में किसके ग्रुप बनवाने को बोल रहा है, एट क्यू।
सही है। आठ आठ के ग्रुप बनाने हैं, कितने ग्रुप बनाने हैं, कितना बचना चाहिए, एक। अब सबसे समझदारी ये है, अब तक जो हमने सीखा है उसके हिसाब से हमने ये जान लिया है कि कोई भी ऑड पॉजिटिव नंबर होता है तो कौन सी फॉर्म में होता है, फोर क्यू प्लस वन की फॉर्म में या फिर फोर क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में। ध्यान रखें ये कोई जरूरी फॉर्म नहीं है, जरूरी नहीं है कि हमेशा ऑड इंटीजर इसी की फॉर्म में होगा, कोई जरूरी नहीं है, कतई भी जरूरी नहीं है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये बात हमने प्रूव की है इसलिए आपको बता दे रहा हूं। फिर मैंने देखा एट क्यू, क्लियर है। एट क्यू लेने, एट क्यू मेरे को मेरी स्टेटमेंट में चाहिए, यानी कि मेरे को स्क्वायर करने के बाद मेरे पास क्या आना चाहिए, आठ आना चाहिए। तो मैं क्या युक्ति लगाऊंगा? युक्ति कई बच्चे सोचेंगे कि सर टू क्यू ले लो, टू क्यू, लेकिन एक बार सोचें, दो की जब गुणा करवाऊंगा, दो का स्क्वायर करूंगा तो कितना आएगा, दो दूनी चार, टू टू जा फोर, जो कि एट तक कभी भी नहीं पूछ पाएगा, कभी भी नहीं पूछ पाएगा। यस और no. Two Q plus one लेना कैंसिल हो गया। यस और no. Two Q plus one, कई बच्चे सोचते हैं कि ऑड पॉजिटिव इंटीजर का नाम लेते हैं उनके दिमाग में आता है टू क्यू प्लस वन ले लो काम चल गया। ऐसी बात नहीं है। अब की बार उसने जो एग्जामिनर है वो भी समझदार हो गया, उसे पता है बच्चा टू क्यू प्लस वन सोच के आएगा, उसने वो काट दिया, उसने अब देना ही बंद कर दिया। अब वो किस पे दे रहा है, स्टैंडर्ड इस पे दे रहा है। तो टू क्यू की फॉर्म नहीं, नहीं ले सकते। टू क्यू प्लस वन के बाद अगली जो फॉर्म होती है ऑड इंटीजर की, वो हमेशा हम ऐसे लेते हैं। क्लियर है। अब मैंने क्या लिया, फोर क्यू ले लिया। वही केस होंगे <clears throat> जब मैं लिखूंगा कि a is equal to four Q plus R. करिए, क्लियर है। अब इससे हमने पहले वाले एग्जाम्पल में जान लिया कि यहां से जो दो नंबर निकलेंगे वो पहला नंबर निकलेगा कौन सा, four Q plus one standard form, और दूसरी जो निकलेगी वो कौन सी निकलेगी, four Q plus three. Clear है। उसका क्या करना है अब की बार आपको स्क्वायर करना है। क्या करना है प्यारे बच्चे, स्क्वायर करना है। स्क्वायर करना है तो कर देंगे हम इसका स्क्वायर। करो इसका square, a is equal to four Q plus one, सही है। इसका स्क्वायर करना है। अब स्क्वायर करने के लिए हम जानते हैं कि a प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है। A प्लस बी का होल स्क्वायर कितना होता है, a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू गुणा में a गुणा में b। ये हमने पिछली क्लासेस में सीखा है, नौवीं में, सातवीं में, आठवीं में, कि a प्लस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर होता है। अब वही कारनामा हम इधर करते हैं। ये क्या है, a का स्क्वायर, उसका स्क्वायर कर दिया। यहां पे भी क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा। अब इसका स्क्वायर करें तब कितना आएगा, लिखो चार चौके सोलह क्यू स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर कितना होता है बच्चे, एक ही होता है। फिर बाद में दो, ए की वैल्यू इधर कितनी है, फोर क्यू प्लस में गुणा में, गुणा में कितना आएगा, एक। क्लियर है। अब इसको और सिंप्लीफाई करते हैं।
Sixteen Q square plus one plus में एट क्यू, क्लियर है। अब आगे सुने, फिर मैंने क्या लिया, इसमें आठ और इसमें आठ कॉमन ले लिया। मेरे को पता है सोलह में आठ होता है, सोलह में क्या होता है, आठ होता है। कैसे पता है, आठ दूनी कितने होते हैं, सोलह होते हैं। तो मैंने क्या किया, इसको लिख दिया eight into two Q square plus में वन प्लस में एट क्यू, सही है जी। फिर मैंने क्या किया, इसमें और इसमें आठ कॉमन ले लिया। आठ कॉमन लेते ही यहां पे क्या बचेगा, टू क्यू स्क्वायर प्लस में क्यू प्लस का वन, प्लस का क्या बचेगा, वन, सही है। अब मेरे को पता है क्यू जो होगा वो भी इंटीजर होगा, क्यू का स्क्वायर जो होगा वो भी इंटीजर होगा, और टू जो है वो भी इंटीजर है। तो इंटीजर की गुणा इंटीजर से की जाए तो क्या मिलेगा, इंटीजर। इंटीजर को इंटीजर से भाग किया जाए तो क्या मिलेगा, तो क्या मिलेगा, जरूरी नहीं क्या मिलेगा, हमें भी नहीं पता क्या मिलेगा। रैशनल नंबर मिल सकता है, इंटीजर भी मिल सकता है, यस और नो, क्या मिलेगा पता नहीं, लेकिन ध्यान रखें इंटीजर की अगर प्लस किया जाता है इंटीजर को के साथ तो हमेशा ही क्या देगा, इंटीजर देगा। इंटीजर की गुणा अगर इंटीजर के साथ की जाती है फिर वो क्या देगा, इंटीजर देगा। क्लियर है। तो वैसे ही मैंने क्या किया, टू क्यू स्क्वायर जो कि एक इंटीजर है, इंटीजर में ही प्लस कर दिया तो क्या देगा, इंटीजर ही देगा। यानी कि ये पूरी जो चीज लिखी हुई है यहाँ पे, इसको मैं एम मान लेता हूं, कैपिटल एम, सही है। ये क्या है, कैपिटल एम, ये क्या लिखा हुआ है, एट एम, ये क्या होगा, प्लस में वन। आगे जी फॉर्म हो गया प्रूव, एट एम प्लस वन। लेकिन अभी हमें क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ, अभी अभी हमें आगे भी चलना है। आगे क्यों चलना है, अभी तक हमने केवल फोर क्यू प्लस वन को प्रूव किया है, हमें ये सेकंड केस भी प्रूव करना होगा, फोर क्यू प्लस थ्री। इसके लिए क्या करेंगे, सेम प्रोसीजर सेम है सब कुछ। क्या करेंगे, ए का स्क्वायर कर देंगे, ये क्या है फोर क्यू प्लस थ्री, इसका क्या कर देंगे, होल स्क्वायर। क्या कर देंगे, होल स्क्वायर। इसके बाद ए का स्क्वायर जो होगा वो क्या होगा, चार चौके सोलह, सोलह क्यू का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, तीन का वर्ग, तीन का वर्ग कितना होता है, नौ, दो गुणा में ए, ए की वैल्यू कितनी है बच्चे, फोर क्यू गुणा में तीन, सही है। अब इसके बाद क्या करेंगे, A square is equal to सोलह, सिक्सटीन क्यू स्क्वायर प्लस में नाइन प्लस में चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, ट्वेंटी फोर क्यू। क्लियर है। अब फिर क्या करेंगे, इसको साथ साथ में ये तीर के निशान लगाते रहें। अगर आप किसी बोर्ड में बैठेंगे तब ये स्टैंडर्ड नोटेशन जो है आपकी हेल्प करेंगे एग्जाम को, एग्जाम में एग्जामिनर को अच्छा लगता है जब ये चीजें देखता है, तो स्टैंडर्ड नोटेशन है। अब देखो यहाँ पे सोलह क्यू स्क्वायर है, सिक्सटीन क्यू स्क्वायर है, यहाँ पे नाइन है और यहाँ पे ट्वेंटी फोर क्यू है। मैं क्या करूंगा, मेरे को फॉर्म चाहिए एट क्यू प्लस वन की, तो मैं युक्ति लगाऊंगा। क्या मैं इस नौ को यहाँ पे जो नौ लिखा हुआ है, क्या मैं इसको ऐसे लिख दूँ? Eight plus twenty four Q plus one की बात तो बराबर है, अब भी पहले भी वो नौ था और अब भी वो कितना, अब भी वो नौ है, उस बात से इस पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो हम क्या करेंगे, इसको ये फॉर्म दिखते ही आपके माइंड में क्या आना चाहिए, एट आना चाहिए। एट मैं क्या लूँगा, उसमें कॉमन ले लूँगा, जो तीर का निशान लगा हुआ है यहाँ तक, यहाँ तक मैं आठ कॉमन ले लेता हूँ। आठ अगर मैंने कॉमन लिया तो अंदर क्या बचेगा, टू क्यू स्क्वायर, सही है, प्लस में आठ यहाँ से कॉमन ले लिया, बचा कितना, एक, प्लस में यहाँ पे कॉमन लिया तो बचा कितना, थ्री क्यू, और यहाँ पे ले लिया तो यहाँ पे कितना बचा, एक। क्लियर है। तो हम जान गए कि ये भी फॉर्म कैसे आ गई, वैसे ही लानी हमें एट क्यू प्लस वन की। तो इसके लिए क्या चाहिए, इसके लिए हम अपने जो हम जो लिखेंगे वो इसको सही से बताएँगे एक्सप्लेन करके कि ये जो क्यू है वो क्या है, इंटीजर है, प्लस वन भी क्या है, इंटीजर है, थ्री क्यू भी क्या है, इंटीजर है। अगर इंटीजर के साथ साथ में इंटीजर के प्लस किया जाता है तो हमें जो नंबर मिलता है वो भी हमें नंबर क्या मिलता है, इंटीजर ही मिलता है। क्या मिलता है, इंटीजर ही मिलता है। अब मैं इसको क्या लिखूं, एट एम प्लस वन, इसको एम वन मान लेता हूं, सही है जी। यहां पे कोई इंटीजर होगा एम वन और यहां पे इंटीजर क्या होगा, एम होगा। हम इस इंटीजर को कुछ भी मान सकते हैं, यस और नो। यहाँ पे एम वन और एम जो इंटीजर होंगे वो वै-, वैसे ही इंटीजर होंगे जैसा एक इंटीजर क्या है, क्यू है, जैसा एक इंटीजर क्यू है। सो हमने ये बात प्रूव कर दी कि कोई भी किसी भी किसी भी ओड पॉजिटिव इंटीजर का, किसी भी ओड पॉजिटिव इंटीजर का यदि स्क्वायर किया जाता है, यदि स्क्वायर किया जाता है तो उसकी फॉर्म हमेशा ही क्या आएगी, eight Q plus one, eight Q plus one. Clear है जी। यही था आपका सेकेंड न्यूमेरिकल।